नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग difference देखेंगे fermions और bosons के बीच का। मेरे प्यारे व्यूअर्स, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, है ना, fermions का, fermions और bosons के बीच का difference. सो बेसिकली यहाँ पर देखिए difference हम लोग देख रहे हैं ना, तो अगर आप fermions की बात करो तो fermions क्या है, एक ऐसा, एक ऐसा सबएटमिक पार्टिकल है जो फर्मी डिराक स्टैटिस्टिक पर कार्य करता है, उसको फॉलो करता है। लेकिन bosons क्या है, ये भी सबएटमिक पार्टिकल ही है, लेकिन ये बोस आइंस्टाइन स्टैटिस्टिक पर कार्य करता है, उसको फॉलो करता है। ओके, सो इनके बीच यहाँ पर कुछ चार पाँच differences हम लोगों ने लिखा है, है ना। तो पहला जो difference हम लोगों ने लिखा है वो है fermions are the group of particles which were found to have their spins of half integral values. देखो fermions के पास जो है ना हाफ इंटीग्रल स्पिन होता है, है ना, मतलब one by two H cross, three by two H cross, five by two H cross, इस प्रकार का। ओके, लेकिन bosons के पास जीरो और इंटीग्रल स्पिन होता है, अर्थात zero one two three four इस प्रकार का, है ना, इंटीग्रल स्पिन होता है। Okay, on the other Y, on the other hand bosons are group of particles which were found to have integral spin such as 0, 1, 2, 3, 4, okay, कुछ इस प्रकार का, है ना। आगे क्या है, आगे हम लोगों ने लिखा है यहाँ पर नंबर टू में कि fermions obey Pauli's exclusion principle, है ना। जो fermions होते हैं ये पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल को ओबे करते हैं, लेकिन bosons जो है ये पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल को ओबे नहीं करते, they do not obey Pauli's exclusion principle. Okay, okay, and further fermions जो है ये फर्मी डिराक स्टैटिस्टिक को फॉलो करते हैं, बट bosons जो है ये बोस आइंस्टाइन स्टैटिस्टिक को फॉलो करते हैं, है ना। Okay, and the next one क्या है, fermions जो है ये आपका असिमेट्रिक फंक्शंस की मदद से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन bosons को सिमेट्रिक फंक्शन की मदद से। ओके, और कुछ वैसे पार्टिकल्स, ओके, जो fermions के अंडर आते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, है ना। ओके, bosons की बात करें तो फोटॉन्स, ग्लूकॉन्स, ओके, यू, है ना, you have to take a screenshot, है ना, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, है ना, ताकि आप इसे नोट डाउन कर सकें।